दोसों MBA यानि Master of Business Administration जो की एक दो वर्सी ये बहुत ही प्रदिश्टित पोष्ट ग्रैजुट डिग्री है MBA करने के दौरान आप Business Management के बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं यहाँ आप सीखते हैं कि एक Business को कैसे सफल बनाया जाए Business करने के तरीके, Business से जोड़ी कई महत पूर्ण जानकारी आप MBA में प्राप्त करते हैं दोसनों MBA के 30 से ज़्यादा Specialization है आज इस वीडियो में उन सारे Specialization पे बात करेंगे जिन में से किसी एक को चूस करके आप अपना Career बना सकते हैं वीडियो पूरा जरूर देखें वीडियो के लाश्ट में कुछ टिप्स दूँगा आपको जो फ्यूचर में आपके काम आ सकती है दोसनों आप जिस भी छेत में रूची रखते हैं आप उस छेत में MBA कर सकते हैं अब आप इंटरंस एक्जाम देना होता है यह आप MBA करना चाहते हैं तो MBA करने से पहले आपको 12th पास करनी होती है उसके बाद graduation पास करके MBA करने के लिए प्रवेस परिच्छा दे सकते हैं और प्रवेस परिच्छा में पास होने के बाद आप admission ले सकते हैं तो कुछ इंटरंस एक्जाम होते हैं जैसे CAT, CMAT, ZAT, MAT, CMAT, NMAT, etc. आप integrated MBA भी कर सकते हैं जो 12th के बाद होता है जो कि 5 साल का होता है जिसमें BBA प्लस MBA होता है अगर आप graduation या post graduation के पाद कहीं job कर रहे हैं ग्रोथ के लिए या managerial position के लिए related field से MBA कर सकते हैं जिसका काफी सारा benefits आपको मिल जाता है आपको जो भी college मिलता है या जिसमें भी admission लेना चाहते हैं उस college के बारे में पूरी जानकारी ज़रूर ले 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 जैसे faculty, placement, college का infrastructure, etc. इसमें आजाता है human resource, HR management, finance management, infrastructure and real estate management, आप कर सकते हैं MBA, oil and gas management में, कर सकते हैं MBA, T management, MBA कर सकते हैं कर सकते हैं management, dairy management, disaster management, project management, sales and marketing management, international business management, healthcare management, business analytics management, quality management. यह चालिस तरह के MBA specialization हैं, यह आप कर सकते हैं. दस ऐसे MBA specialization देखते हैं, जो काफी famous हैं. में आज आता है Human Resource HR Management. किसी भी कंपनी को सुचारू रूप से चलाने के लिए उस कंपनी में HR department का बहुत महत पोल्ड योगदान होता है. समचारी की salary, employee rules and regulation, compensation और leave policy, recruitment, सभी काम HR department के तहता आते हैं. एक पूरा वीडियो है MBA HR पे, आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं. यह सेक्टर all-time favorite है, खासकर girls के लिए. स्टार्टिंग salary थोड़ी कम होती है. नमबर टू पे है MBA in Finance Management. Finance के domain में specialization करने वाले candidate के लिए आजकल jobs के धेरो औसर मचूद है. चाहे वह कोई firm हो या कोई company, या फिर banks, सरकारी विभाग या agencies, educational institution, etc. में job कर सकते हैं. Account or Finance के student के लिए ये career best है. नमबर टीन पे है infrastructure and real estate management. इसमें regulatory process, competition policy और infrastructure service, marketing, strategy और infrastructure sector, real estate की needs के बारे में knowledge मिलता है. फ्यूचर में अगर real estate में अपना business शुरू करना चाहते हैं या infra और real estate में interest है, ये career best होगा आपके लिए. आनकि ये sector अभी थोड़ा slow है. नमबर चार पे आजाते हैं, टेलीकॉम management. एक टाइम था जब टेलीकॉम सेक्टर बूम पल था. जी हो आया और टेलीकॉम सेक्टर में बहुत बड़ा बदला आया, तो future में और ज़्यादा growth दे सकता है. टेलीकॉम manager course, generally technology और टेलीकॉम्निकेशन business fundamentals पे focus होता है. ये भी सेक्टर अभी थोड़ा सा slow है. नमबर पाच पे आजाते हैं, MBA in retail management. डेल एक बहुत बड़ा सेक्टर है, जिसमें logistic, marketing, administration, finance, sales market, business diversification, advertising, market research और market segmentation आते हैं. MBA retail management से आप retail industry के expert बन सकते हैं. Retail management 2020 और आने वाले सालों में popular course बना हुआ है. नमबर छे पे आजाते हैं MBA in sports management. दूसर, MBA in sports management एक नया concept है. Sports management, club या team को manage करने के लिए गुन सिखाया जाते हैं. इसमें sponsor से public relation, advertisement और managerial skill भी पढ़ाया जाता है. तो अगर आपको इंट्रेश्ट है sports में, तो MBA sports management में करके आप भी एक नई पारी खेल सकते हैं. जिसमें अच्छी growth और अच्छा पैसा है. नमबर साथ पे आजाते हैं MBA in tourism management. दूसर, MBA in tourism management में transport, public relations, international business, hotel industry, cruise ships, amusement park, destination marketing organization, prevention centers, country clubs, etc. आते हैं, इस career में salary growth के साथ साथ विर इस जान आपके आउसर मिल जाते हैं. MBA hotel management तो पहले से ही MBA tourism management नया concept है. वाइरस संक्रमल के बाद ये sector कुछ जो हो सकता है. MBA in biotechnology management. उसर, MBA biotechnology management उन student के लिए best है जिसने science stream में किसी भी subject like genetics, microbiology, biochemistry, environmental science, botany, zoology, etc. में BSC किया है. MBA biotechnology professionals, pharma critical companies, agriculture, chemical और allied industries में अच्छी job पा सकते हैं. Number 10 पे आजाते हैं MBA oil and gas management इसमें आपको in-depth knowledge और practical training मिलती है international scale पर oil or gas में trading की. इसमें सिखाया जाता है कि कैसे आपको challenges face करने होंगे, decision लेने होंगे, energy industry में काम करते होगे. Oil and gas management best career option है, growth और salary के लिए हैं. Number 10 पे आजाते हैं Rural Management MBA तो रूरल management एक unique specialization है, जो उभलते professional को भाती grammar परिदस से में सुधा उनसे जुड़ी रणी ती बनाने, उनको कार्यानवित करने तथा manage करने की कलामें प्रभीर बनाती है. तो यह थे 10 specialization MBA के, पूरे 40 के बारे में वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा. आप जब भी MBA करने की planning करें तो future और interest देख के करें, क्योंकि आगे चल के आप अपने experience को business का रूप भी दे सकते हैं, और एक अच्छे businessman भी बन सकते हैं. तो कि इस specialization पे आप detail वीडियो देखना चाहते हैं, comment में जरूर बताए, MBA specialization पे और भी वीडियो है playlist में, उन्हें भी आप देख सकते हैं. वीडियो अच्छा लगा हो तो like जरूर करें, और अगर नए है इस वीडियो पे तो subscribe करके bell icon प्रेस करें, जिससे ऐसे ही वीडियो आपको मिलते हैं, मिलते हैं नए वीडियो में, thank you.